बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Springfields School Masabtank से मैं उर्दू मौलिमा। तो बच्चों, आज हम गाय और बकरी का दरसी किताब का तहरीरी काम मुकम्मल करेंगे। वीडियो देखने से पहले रीडर निकाल लीजिए और वीडियो को तवज्जो से देखकर समझने की कोशिश कीजिए। पेज नंबर सेवेंटी थ्री मंदरजा ज़ैल मिसरे तरतीब में लिखिए। कट रही है बुरी भली अपनी, है मुसीबत में ज़िंदगी अपनी। फर्स्ट वन, फोर्थ वन, यानी first D A B C D, left side के ए बी सी डी तसव्वुर कर लीजिए। इसके बच्चों को पालती हूँ मैं, सी दूध से जान डालती हूँ मैं, दूध कम दूँ तो बड़बड़ाता है, ए हो जो दुबली पतली तो बेच खाता है। सुन के बकरी ये माजरा सारा, बी बोली ऐसा गिला नहीं अच्छा। उसके बाद यहाँ पर हिस्से जीम ज़ैल में चंद अशार की तशरीह की गई है, पढ़िए और मुतल्लिक़ा अशार लिखिए। गाय से बकरी कह रही है कि सच्ची बात सबको बुरी लगती है, हालांकि गिला जो गिला कर रही है वो बेजा है। ज़िंदगी के सारे मज़े इंसान के दम से हैं, इसके लिए किसी हाल में भी गिला नहीं करना चाहिए। ये बात सुनकर गाय को शर्म सी महसूस हुई कि छोटी सी बकरी जो कह रही है वो सच है, इंसान ना होता तो आराम ना होता, ज़िंदगी में कोई रौनक ना होती। ये चंद अशार की तशरीह है, इससे मुतालिका शेर ये है। मतलब आप रीडर निकाल लीजिए और देखिए कि सुन के बकरी ये माजरा सारा, बोली गिला ऐसा नहीं अच्छा, बात सच्ची है बेमज़ा लगती है, मैं कहूँगी मगर खुदा लगती है। ये मज़े आदमी के दम से हैं, लुत्फ़ सारे इसी के दम से हैं, हम पे एहसान है बड़ा इसका, हमको ज़ेबा नहीं गिला इसका, क़द्र आराम की अगर समझो, आदमी का कभी गिला ना करो। गाय सुनकर ये बात शर्माई, आदमी के गिले से पछताई। ये यहाँ पर पेज नंबर सेवेंटी थ्री पर जो आपको लाइनिंग दिए गए हैं, खाली ब्रैकेट खाली वाले लाइनिंग दिए गए हैं, उसमें लिखना है। ये आपको मैं पीडीएफ की शक्ल में भेज दूंगी। फिर से कह रही हूँ मैं, पेज नंबर सेवेंटी थ्री हिस्से जीम का जवाब ये है। तो बच्चों नेक्स्ट देख लीजिए लफ्जियात पेज नंबर सेवेंटी फोर, खचकशीदा अल्फाज के मौजू माने कौसैन में लिखिए। फर्स्ट वन, जानवर चरागाह में चरते हैं। ती, इसके तीन ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं। दरख्त जानवर चरने की जगह, नदी चरागाह, बी जानवर चरने की जगह। डूबते सूरज का समा सुहाना लगता है। समा यहाँ पर अंडरलाइन किया हुआ है, नज़ारा, कैफियत, हालत। समा नज़ारा, समा नज़ारा।
थर्ड वन, हर इंसान को बातचीत का सलीका आना चाहिए। सलीका मतलब अदब भी बोलते या फिर तरीक़ा भी बोलते। इस एतबार से आपको अलीफ़ और जीम आपके मानों में मौजूद है। तो लेकिन आप क्या करिए, यहाँ पे सलीका अदब बोल के डाल लीजिए, अलीफ़। <clears throat> सलीका अदब सलीका अदब, अलीफ़ डाल लीजिए। या फिर आप ए बी सी डी लिखने के बजाय अलीफ बे जीम लिखने के बजाय यहाँ पर आपका जो सही जवाब है वही ब्रैकेट में लिखिए। फोर्थ वन, अहमद को जंगल से शेर, जंगल में शेर से पाला पड़ गया। पाला पड़ना, अलीफ साबिक़ा पढ़ना साबिक़ा पढ़ना साबिक़ा पढ़ना। बे है रास्ता दिखाना, रोक देना। सही माने हैं साबिक़ा पढ़ना। ये आपको पीडीएफ भेज दूँगी मैं। हम मौसीकी से लुत्फ़ उठाते हैं। मौसीकी लुत्फ़, मज़ा लेना मज़ा लेना मज़ा लेना। अल्लाह की ज़ात गफ़ूर रहीम है। ज़ात सिफ़त सिफ़त सिफ़त। दिए गए अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। यहाँ पर मेक वन सेंटेंस है। जब दो आदमी कलाम करते हैं तो हमें खामोश रहना चाहिए। कलाम के मतलब बातचीत करने का तरीक़ा, बातचीत करना। सेकेंड वन ज़ेबा, गिला। गिला शिकवा करना बुरी आदत है। थर्ड वन ज़ेबा, ज़ेब, इंसान को ज़ेबा नहीं देता कि वो दूसरों की शिकायत करे। फोर्थ वन नसीब, अब इंसान अपने नसीब का खाता है। फिफ्थ वन माजरा, अपना माजरा कह सुनाओ। सिक्स्थ वन समा, दिवाली की रात का समा देखने के, देखने से ताल्लुक़ रखता है मतलब अच्छा सुहाना होता है। तो बच्चों ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी, देखिए और मुकम्मल कर लीजिए, क्योंकि अगर आप लोग काम नहीं करेंगे, तहरीरी काम नहीं करेंगे या मौलिमा के पर्सनल पर फॉरवर्ड नहीं करेंगे तो आपको नंबरात नहीं दिए जाएंगे। इसलिए बेहतर होगा दी गई हिदायत के मुताबिक मुक़र्ररा वक्त पर ही काम मुकम्मल कर लें। जज़ाकल्लाह खैर।